तो इस साल दिल्ली के राजपथ में छत्तीसगढ़ की झांकी नहीं दिखने जा रही है। कुछ तकनीकी कारणों के चलते झांकी को बाहर कर दिया गया है। तो बता दें कि एक जोन से दो झांकियों को चुनना था। वहीं सेंट्रल जोन में यूपी और उत्तराखंड की झांकी को मंजूरी मिल गई है। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ झांकी बाहर कर दी गई है। हर साल राजपथ पर छब्बीस जनवरी को देश के कई राज्यों की झांकियां निकाली जाती हैं। वहीं इस साल मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ झांकी को कुछ तकनीकी कारणों के चलते बाहर कर दिया गया है। मिलेट मिशन की झांकी को अनुमति न मिलने को लेकर अमरजीत भगत का बयान सामने आया है। उन्होंने बयान देते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ के मिलेट मिशन की चर्चा पूरे देश में है। प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री की बैठक में मिलेट मिशन को बढ़ावा देने को लेकर चर्चा हुई थी। मिलेट मिशन की झांकी को मंजूरी न मिलना निराशजनक बात है, निराशाजनक बात है। तो ये बड़ी खबर सामने आ रही है जहां छब्बीस जनवरी को इस बार छत्तीसगढ़ की जो झांकी है वो राजपथ पर नहीं होगी। कुछ तकनीकी खामियों की वजह से इस साल छत्तीसगढ़ को मंजूरी नहीं मिली है। छत्तीसगढ़ के साथ ही मध्य प्रदेश को भी मंजूरी नहीं मिली है।
पूरे हिंदुस्तान में इस समय मिलेट मिशन को प्रोत्साहित करने के लिए अपने अपने स्तर पर सभी काम कर रहे हैं। पिछले दिनों माननीय प्रधानमंत्री जी से माननीय मुख्यमंत्री जी मिले थे और उस समय भी मिलेट मिशन के संदर्भ में चर्चा हुई थी कि छत्तीसगढ़ में आ, कोदो, कुटकी, रागी जैसे खेती को बढ़ावा देने के लिए मिलेट मिशन जोड़ करके इसको प्रदेश स्तर पे और राष्ट्रीय स्तर पे प्रोत्साहित किया जा रहा है। इसमें बहुत से इसका जो साइंटिफिक रीजन है कि आज बड़ी मात्रा में लोग शुगर के पेशेंट हो रहे हैं। ये शुगर फ्री प्रोडक्ट है और इसको बढ़ावा देने से जहां एक और फसल चक्र में सहायक होगा, किसानों को उनके आमदनी बढ़ाने में सहायक होगा, वहीं एक तरह से ये जो शुगर जैसे बीमारी है उससे भी लोगों को निजात मिलेगी। तो मिलेट मिशन को राष्ट्रीय स्तर पे प्रोत्साहित करने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी भी अपनी उत्सुकता जता चुके हैं, तारीफ कर चुके हैं। राष्ट्रीय स्तर पे छब्बीस जनवरी को जो झांकी था उसमें मिलेट मिशन को संभावना थी कि अवसर मिलेगा, लेकिन पता नहीं किन कारणों से उसको स्थान नहीं मिला। ये हमारे लिए बहुत निराशाजनक बात है और जो लोग भी इसको अपात्र किए हैं या निरस्त किए हैं या अवसर नहीं दिए हैं, उनकी मानसिकता दर्शाता है किस प्रकार से पक्षपात लोग।